जैहिंग दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल टोटल ट्रेन इन्फो पर स्वागत है यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और लेलवे की लेटस्ट अपडेट के लिए मोजिटिकेशन बेल पर क्लिक करें आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, 08184 दानापुर टाटानगर सुपर त्योहार विशेश ट्रेन की पूरी जानकारी यदि आप लोगों में से किसी ने इस ट्रेन में सफर किया है तो अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में बताएं दोस्तों कई बार वीडियो अपलोड करने के बाद ट्रेन का समय बदल जाता है इसलिए लेटस्ट समय सारिनी का लिंग डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है यह ट्रेन कहां से कहां तक चलती है, किस रूट से होकर जाती है, किस किस स्टेशन पर रुपती है इस ट्रेन में कौन-कौन सी सुविधाय मिलती है, इस प्रकार की सभी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है यह ट्रेन दानापुर और टाटानगर जंक्शन स्टेशन के बीच रोजाना चलती है ट्रेन शबबी स्टेशनों पर रुपते हुए कुल 506 किलोमीटर की दूरी लगभग 12 घंटे में पूरी करती है इस ट्रेन की औसत स्पीड 44 किलोमीटर प्रती घंटे की है अब मैं आपको इसके कोच कमपोजिसन के बारे में पूरी जानकारी देता हूँ इस ट्रेन में AC चेयर कार और सेकंड सीटिंग कोच का प्रयोग किया जाता है अब मैं आपको लोकोमोटिव की जानकारी देता हूँ इस ट्रेन में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का प्रयोग किया जाता है अब मैं आपको ट्रेन के रूट की जानकारी देता हूँ यह ट्रेन चूटने से आधा घंटा पहले दानापुर स्टेशन पर आकर रुख जाती है, और सुबह 5 बचकर 46 मिनट पर रवाना होती है. इस ट्रेन का पहला हॉल्ट पटना जंक्षन स्टेशन है, और यहां ट्रेन सुबह 6 बचकर 5 मिनट पर पहुँचती है, यहां ट्रेन 5 इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट राजेंद्र नगर टर्मिनल स्टेशन है और यहां ट्रेन सुबह 6 बचकर 18 मिनट पर पहुँचती है यहां ट्रेन दो मिनट रुपती है। इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट बचकर 18 मिनट पर पहुचती है यहां ट्रेन दो मिनट रुपती है। इस ट्रेन का दसवां हॉल्ट लखकी स्राया जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन सुबह 8 बचकर 43 मिनट पर पहुचती है यहां ट्रेन एक मिनट रुपती है। इस ट्रेन का बारवां हॉल्ट मनपूर स्टेशन है और यहां ट्रेन सुबह 9 बचकर 10 मिनट पर पहुचती है यहां ट्रेन एक मिनट रुपती है। इस ट्रेन का 13 बचकर 46 मिनट पर पहुचती है यहां ट्रेन का 14 बचकर 42 मिनट पर पहुचती है। इस ट्रेन का 18 बचकर 46 मिनट पर पहुचती है यहां ट्रेन एक मिनट रुपती है। इस ट्रेन का 21 होल्ट चितरंजन स्टेशन है और यहां ट्रेन दो पहर 12 बचकर 11 मिनट पर पहुचती है। इस ट्रेन का 22 होल्ट आसनसोल जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन दो पहर एक बज़े पहुचती है। इस ट्रेन का 24 होल्ट जेचंडी पहार जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन दो पहर 2 बचकर 26 मिनट पर पहुचती है। इस ट्रेन का 25 होल्ट पुरुलिया जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन दो पहर 3 बचकर 8 मिनट पर पहुचती है। इस ट्रेन का 26 होल्ट चांडील जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन शाम 4 बचकर 3 मिनट पर पहुचती है। यहां ट्रेन 2 मिनट रुपती है। इस ट्रेन का 27 वा और आखिरी होल टाटानगर जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन शाम 5 बज़ कर 15 मिनट पर पहुँचती है दोस्तों मैंने इस वीडियो में किराय से संबधित कोई जानकारी नहीं दी है क्योंकि किराया हर स्टेशन से अलग-अलग होता है और समय समय पर किराय में बदलाब भी होते रहते हैं किराय की जानकारी आप रेलवे की ओफिशियली साइट IRCTC.co.in पर देख सकते हैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है दोस्तों यदि आपका इस वीडियो और ट्रेन से संबधित कोई सवार है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कूछ सकते हैं मैं इसका जवाब देने की कोशिश करूँगा यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें मुझसे करीब से जुरने के लिए मुझे इंस्टाग्राम अकाउंट टोटल ट्रेन अंफो पर फॉलो करना न भूले आपको कौन सी ट्रेन पसंद है या किस ट्रेन की जानकारी चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं मैं उस ट्रेन का वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा धन्यवाद